प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल स्प्रेडिंग DHARMA में आपका स्वागत है। दर्शकों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तुलसीदास जी की हनुमान जी और श्री राम जी से मुलाकात कहां और कैसे हुई। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि तुलसीदास जी की रचनाओं में बहुत सी जगहों पर हनुमान जी से मुलाकात का वर्णन किया गया है। अपनी रचना में तुलसीदास जी लिखते हैं कि जब वह वैराग्य धारण कर वाराणसी में रह रहे थे तो एक दिन बनारस के घाट पर तुलसीदास जी की मुलाकात एक साधु से होती है, जो भगवा वस्त्र पहने राम नाम का जप करते हुए गंगा की ओर स्नान करने के लिए जा रहे थे। अचानक ही मार्ग में तुलसीदास जी उस साधु से टकराते हैं। टकराने के बाद तुलसीदास जी चिल्लाते हुए कहते हैं कि हे साधु महाराज, मैंने आपको पहचान लिया है, मुझे पता है कि आप कौन हैं। हे साधु महाराज, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। तुलसीदास जी इतना कहने पर साधु ने कहा, हे तपस्वी भगवान राम आपका भला करें। इतना कहकर साधु ने तुलसीदास जी को आशीर्वाद दिया और वे अपने स्थान की ओर चले गए। हनुमान जी ने तुलसीदास जी का मार्गदर्शन करते हुए बताया कि जब तुम chitrakoot आओगे तो तुम्हें भगवान राम के दर्शन होंगे। इस तरह जो साधु के वेश में थे वो हनुमान जी स्वयं थे। रामचरितमानस में एक प्रसिद्ध प्रसंग मिलता है जब तुलसीदास जी ने भगवान राम से भेंट की थी। घटना कुछ इस प्रकार है कि राम भक्ति में लीन रहने वाले तुलसीदास जी एक समय जब उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित chitrakoot के राम घाट में आश्रम बनाकर रह रहे थे तो एक दिन तुलसीदास जी कामदगिरी पर्वत की परिक्रमा करने गए हुए थे, जहां तुलसीदास जी ने दो राजकुमारों को घोड़े पर सवार आते देखा। लेकिन तुलसीदास जी ने ना तो उन दोनों राजकुमारों को पहचान सके, ना ही उन दोनों राजकुमारों के बीच अंतर जान सके। इस घटना के बाद जब अगली सुबह नदी के किनारे घाट पर तुलसीदास जी चंदन का लेप बना रहे थे तो दो राजकुमार तपस्वी का भेष बनाकर तुलसीदास जी के एक आश्रम आते हैं। राजकुमारों को देख तुलसीदास जी उनको पहचान लेते हैं, यह भगवान राम और उनके भाई लक्ष्मण हैं। तुलसीदास जी राजकुमारों को देखकर कहते हैं कि भगवान, मैं आपको पहचान गया, आपको मेरा प्रणाम, मेरी इस कुटिया में आपका स्वागत है। इसके बाद भगवान राम तुलसीदास जी के पास गए और चंदन के लेप का तिलक मांगा। तुलसीदास जी ने भगवान राम के माथे पर तिलक लगाया और पैरों को छूकर आशीर्वाद लिया। इस तरह भगवान राम का मिलन तुलसीदास जी से हुआ। प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल स्प्रेडिंग Dharma को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो तुलसीदास जी ने इस संदर्भ में एक श्लोक लिखा, chitrakoot ke ghat पर भई santan ki bheed, tulsidas चंदन घिसे तिलक देत रघुबीर। भगवान राम से भेंट के संबंध में तुलसीदास जी ने बताया उपरोक्त दोहे में तुलसीदास जी कहते हैं कि भगवान राम की मनमोहक अद्भुत छवि को देखकर वह मंत्र मुग्ध हो गए और अपनी सुध-बुध खो बैठे। जब भगवान राम ने तिलक लगाने को कहा तो तुलसीदास जी को ज्ञात हुआ कि यह प्रभु श्री राम है, जिसके बाद तुलसीदास जी ने श्री राम जी को चंदन का तिलक लगाया और भक्ति अवस्था में लीन होकर अंतर्ध्यान हो गए। प्रिय दर्शकों, हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम दर्शकों।